Hello everyone, स्वागत आप सभी का Camel Channel पे इस वीडियो में हम बात करेंगे TIFER से related जो TATA Institute of Fundamental Research है वो अपना entrance test conduct करती है बच्चों को chemistry से related जो post graduate जो course ओफर करते हैं उनके अंदर admission के लिए So TIFER के बारे में देखते हैं थोड़ा सा देखें TIFER GS जिसको graduate school admission के नाम से बोला जाता है एक entrance exam है जो TATA Institute of Fundamental Research conduct कराती है बच्चों को post graduate science courses के अंदर admission के लिए अब chemistry से related जो TIFER के अंदर available courses हैं वो है एक तो PhD जो 5 साल के रहेगी आपर duration दे रखा है उसके बाद integrated MSC PhD होगी जो 6 साल की रहेगी TIFER GS के थूँ हम जो B.S.C. pass out student है वो integrated MSC PhD के लिए apply कर सकते हैं जो बच्चे research के अंदर अपना career बनाना चाते हैं उनके लिए बहुत ही शांदर opportunity है क्योंकि TIFER काफी एकदम rigorously focus करता है research areas के अंदर आपको integrated MSC के अंदर ना सिरफ MSC courses वाला जो है वो पढ़ाया जाएगा उसके साथ साथ आप जो है research के frontier जो है उनके अंदर भी कुछ नयानय सीखते रहेंगे जैसे जैसे आपका course आगे बढ़ता रहेगा तो काफी मज़ेदार एक opportunity है अगर आप TIFER का GS exam जो है वो qualify करते हैं तो अब इसकी कुछ eligibility criteria के बारे में देखते हैं तो देखे integrated PhD जो है उसके लिए आपके पास BSC, B Pharma या BS इसके equivalent कोई degree आपके पास होनी चाहिए तो फिर आप जो TIFER GS का exam है वो दे सकते हैं इससे related जो in question paper है मैंने 2010 लेके 2019 तक आपकी काफी अच्छी practice हो सकती है अगर आप ये previous year के question paper एक बार देखके एक बार अच्छे से solve करके अपने गलतियों को सुधार के अगर उनको correct करके आप entrance exam देने जाते हैं तो काफी अच्छा रहने वाला है आपके लिए अगर आपको ये content पसंद आया हो तो please video को like कीजीगा